देखिए मजदूर हमने जारखण से मंगवाए हैं देखिए आधा दुरा कर रहें आधे और अलग कलर आधे और अलग कलर इनकी कलाकारी ही अलग है नमस्कार दोस्तों मैं नीतू मेरे यूटूब चैनल नीतू के अंदाज में आप सबो का स्वागत है ये ब्लॉग सफाई वाली ब्लॉग है फ्रेंट दिवाली की तैयारी सफाई मौज मस्ती बसी यही ब्लॉग है आई होप आप लोग इंजर कीजिए का देखे मैं पूजा रूम की सफाई कर रही हूं यह कर लिया मैंने से स्वरी प्रेंश अंदेरा लग रहा है लड़ू गोपाल को यहां रख दिया मैंने कान्हा को यहां पर देखें स्पेस नहीं हो रहा था इसी वज़ा से मैंने थोड़ा इधर उधर किया अंदेरा दिख रहा कुछ नहीं दिख रहा क्यों को लाइट अपोजिर सेट क्या रहा इसी वज़ा से देखिए मैंने दो फोडो बाहर लगा दिया क्योंकि जगा नहीं हो रही थी मुझे मंदिर में छोड़ा मंदिर में लड़ू गोपाल रहा है बड़ा मंदिर में शारे बगवान रहा है अंधिरा के बज़े से नहीं दिख रहा है आप लेंगों को या फ्रेंस बाकी की प्या बोलो चल गई बहुत जद दर्द हो रहा है अब आप चलती हुँ भगवान की सफाई हो गए थोड़ी बहुत बाकी दुसरे दिन सफाई करेंगे और भगवान को कपड़ा दिवाली के दिन पहले दिन में चेंज करूंगी मार्कर जाओंगी या लेकि आओंगी कपड़ा नया कपड़ा कि मैंने दो भी दिया फ्रेंट्स साफ करके देखिए भगवान सो भी गए मैंने ढग दिया और फर्ष को दो दिया क्योंकि बहुत धूल-धूल हो गया था तो अभी थोड़ा साफ लग रहा है अच्छा लग रहा है मन को भी सांती मिल रही है यह दूसरे दिन का ब्लोग है फ्रेंट्स मैंने यह सेल्व को साफ करने के लिए निकाला था मैं थोड़ा थोड़ा कर रही हूं क्योंकि मेरी तब्यत भी सुधरी नहीं है तब्यत बोलने से एक बैक पैन का प्रॉब्लम साम दिखाने के बाद मुझे थोड़ा टाइम मिलता है तो मैं उसी टाइम में करूंगी सेट हो जाएगा तो फिर आप लोगों को दिखाऊंगी कर लिया पूरा मैंने शफाई सेल्व की देखिए बरतन को कैसे खचा खच रख दीम फ्रेंट्स इसको मैं रखोंगी अंदर जो जलुरी है बाहर रखोंगी थोड़ा वो टेक्ष्ट्रा बाकि सारे समान को निकाल दी कमर की बैंड बज गए बैठना बैठा बने जाता फ्रेंट्स पूरी सफाई कर दी फ्रेंट्स जितनी भी थी पूरी सफाई कर दी पूजा रूम का क्लिनिंग फिनिश हो गया आप चलेंगे दूसरे रूम की ओर थोड़ा थोड़ा करके दीवाली तक मैं सब साफ नहीं गर पाऊंगी दीवाली के बाद दिरदर करूंगी क्योंकि एक ही बार होता नहीं है अब आगई में किचन में देखिए किचन की सफाई की हम अब आधे मतलब बचा हुआ है दिरदर करूंगी की देखे कितना घंदा गंदा बोने से क्या ना फरेंड यह मतलब यह दीवाल असीलन होता है बहुत ज्यादा बेसी न है बगल में में बहुत ही मतलब इसको मैंने मैंनेमhmen साफ करना पड़दा है यह नीचे आवाले सेलप को तुरंद गंदा हो जाता है कितना देखने दिवाल कितना से लन पड़ा है कितना कच्छा इसमें प्लास्टिक डालना पड़ता है तभी जाकर डबे सेफ रहते हैं वरना सेफ नहीं रहते हैं ये देखिए मेरी आलग ये लगबक गात के 10 बज़रे से फिन जब मैं इसकी सफाई कर रही थी थाकाबर भी लग रहा था मुझे अधर कर रही है परी क्या कर रही हो बेंटिंग कर रही है हेंड़ कर रही है मेरा क्यार कर रही है इधर देख निश्व डबबबभा कर रही विटा साब कर रहे हो दीदी ताला भी कोई दीदी एकडोटी इंचा कर चीजी तुमेरी इंचा क्योई से देखा मिया से क्या सबसाब साब क्या सबसाब साब साब क्या वेक साइड रोगो सब पूरी शफाई हो गई सेल्फ की देखिए कितना चमक गया चकाचक मस्त लग रहा है देखने में भी अच्छा लगता है आप लोगो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा आप लोग यह देखिए परी तुलसी चबुत्रा को पैंट कर रही है और मस्त गाना सुन रही है मैंने म्यूट कर दिया है क्योंकि कोपीराइट आ जाएगा चोटा बोक्स लगा ली है और मोबाइल पास में रखके मस्त गाना गागा के सुन रहे देखिए निश्टा इदर टिकट काट रही है कि अईद्धी बच्चे जीवन को और टेवहर को दोनों को एंज्वे करते हैं बड़े तेषन को कि तनाओ में ही उल्जे िवे रहते हैं बागी बच्चे मस्त त्रहते हैं बिंधास त्लिम्टर हैं देखिए दानस कर रही हूं अब जाना बज रहे हुसी गाने पे डांस करी निष्टा देख लीजे मस्ती से देखिए मजदूर हमने जारखंड से मंग हमाए है जारखंड से ख्री मलब तुर कलर ने आधे और अलग कलर आधे और अलग कर इनकी कलाकारी है अलग है लोग कि यह ऑल्ले से उपर कोन घरगा बोलते हैं इसे ही छोड़ देंगे देख लीजे इधर भी ऐसे छोड़ दिये है का जवर्जस्त है जारकंडी के लाका यहां पे भी पुरा घर फैला हुआ है फ्रेंड्स और मैंने भी देख ताइगर पुप एक पैर नहीं है ताइगर गर गर